पूरी दुनिया को जब अंग्रेज हमारे देश को छोड़के गए, अंग्रेजों ने जाते जाते कहा था, कि ये तो हम थे जो सौ सवा सो साल तक भारत के उकर हमने राज करके भारत को एक साथ रखा, अब देखना हमारे जाने के बाद, इन से अपना देश नी चलने वाला, इन लोगों से भारत एक साथ नहीं रहेगा, ऐसे अंग्रेजों को भी लग रहा था, पूरी दुनिया को लग रहा था, दोस्तों आज सब्तर सालों है, भारत एक साथ भी है, और खूब तेजी से तरक्षी भी कर रहा है, और उसका केवल एक कारण है, हमारे देश का ये इतनी जाती, इतनी विविदता, ऐसे देश का संविधान लिखना कोई असान काम नी था, बाबा साथ अंबेड करने, पूरी दुनिया के संविधान पढ़े, सारे देशों के संविधान पढ़े, जहां से जो जो अच्छा मिला, वो सारा उन्होंने इस संविधान के अंदर दाना, और इतना शांदार संविधान पढ़े, संविधान में लिखा है, बराबरी का अधिकार होता, अभी तक, यहां इतने सारे बच्चे बैठे हैं, अगर कोई बच्चा गरीब घर में पैदा होता था, और कोई बच्चा अमीर घर में पैदा होता था, क्या उनको अबरी का अधिकार था, नहीं था, मैं आपका मुख्यमंत्री हूँ, हम सरकार चला रहे हैं, सरकार की नजरों में, मुख्यमंत्री की नजरों में, एक बच्चा अगरी घर में पैदा होता है, और एक बच्चा हमीर घर में पैदा होता है, मेरे लिए तुक मेरे दोनों के बीच में फरक नी कर सकता तो इसलिए जब हमारी सरकार बनी हमने अपने सामने सबसे पहला लक्षे रखा कि इस गरीब के बच्चे को भी अच्छी शिक्षा बिदा के रहेंगे हम दो दिल्ली में जो भी बच्चा दिल्ली में पैदा होगा चाहे वो गरीब का बच्चा हो चाहे अमीर का बच्चा हो सबको अच्छी शिक्षा मिलेगी सबको एक जैसे शिक्षा मिलेगी आज पान साल के अंदर हमने वो करके दिखाया बाबा साब बंबेड करका एक सपना पूरा किया हमारे संविधान में लिखा है जीने का अधिकार होगा पहले गरीब आदमी के अगर कोई बिमार होता था वो सरकारी अस्पताल में जाता था सरकारी अस्पताल में इलाज का बुरा हाल आज दिल्ली के अंदर सरकारी अस्पतालों में वैसा ही अच्छा इलाज है जैसा प्राइवेट अस्पतालों के अधिकार दिया दिल्ली के अंदर हमने योजना बना अभी तक अगर किसी का एक्सिदेंट होता था, कोई उसको बचाने के लिए नहीं जाता था, वो बिचारा सड़क पे पढ़ा रहता था, लोग सड़क पे गुजर जाया करते थे, लोगों को लगता था मैं क्यूं पचरे में पढ़ू, मैं अगर इसको अस्पदाल में ले गय तो अस्पदाल वाले मेरे से पैसे मांगेंगे, अब हमने कहा है कि पैसे की चिंता मत करो, अगर कोई और किसी का एक्सिदेंट हो जाए, जो भी उसको देखता है, तुरंट उसको नियरेस्ट अस्पदाल में पहुचाओ, कितना भी महंगा अस्पदाल होगा, सारे पैसे द समभिधान में लिखा है, करीबी दूर करेंगे, करीबी कैसे दूर होगी, केवल नारे लगानों से दूर नहीं होगी करीबी, हमने तिल्ली के गरीबों का मिनिममम बेज बढ़ाया, एके गरीब मजदूर को, एके गरीब करमचारी को, हमने 15-15,000 रुपए महेने की तन खा करीबी तब दूर होगी, मुझे ये लगता है, अगर ये बाबा साब अंबेडगर का समभिधान एक दिन के लिए अच्छे से लागू हो जाए, ये देश कहीं का कहीं पहुंचाए,